हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं में सब्सक्राइब करें ओड़ा कि आने में आने झाओरा, खाूल roll बड़िता गारोप प्रॉ영 है करें तबाद गर चाहिजे गर दिल्म dedicा टहले शीक मिले करें खाया करें ज्मित खेंग झाल कुछम्हें। झाल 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 राजु, समण अंदल लेकर आवो अंदल राजु, समयाँ, अच्छिए वे राजु, समयाँ, बेखेशा में बादैंकार सुछिए किंटल कि अच्छिए आज़े वाजु, समयाँ, गुण पर भूल, कुछ ज़ुआ, अच्छिए और अच्छिए इसथारा से चुप मत बैटुए अच्छा चलो मैं होटल से खाना ओर कर रहा हूं तब बुलाओ खाओगी ना अनिता तुमने सुभा से कुछ निए काया मेरा गुस्सा खाने पर तो मत उतारो यार कोई चारा है मेरे पास हमेशा कनाटक है तुम्हारो तुम्हारो अले गल्दी करते हो फिर सॉरी बोलते हूं नाटक? इस्क्यूज में, मैं एक बिजनिसमें हूं और पैसा कमाने के लिए मैनत करनी पड़ती है वक्त देना पड़ता है अच्छा तो सारा वक्त बिजनिस मही देना पड़ता है और अपनी बीबी के लिए गंटा भी नहीं है तुम्हारे पास अगर ऐसा ही था तो क्या मुझे अपने साथ दुबाई लेके जा देंगी मैं घर पर ही ठीक थी कमाले यार तुम्हें तो जित कर दी के तुम्हें जाना है लेकर जाओ तो प्रॉब्लम ना ले जाओ तो प्रॉब्लम साथ मेचलना कि इप बात कीती सुभष तुम मुझे बताओ इस पोरे एक हथते हमने एक दुसरे की साथ कितना भग बताया है और हम सात में ब्रेक्वस करते हैं लेकिन तुम अपने पगा आपस साथ में वाद करते हैं तुम भी तो पून मे बिज रहते ही थी इतना सोना खरीदाय तुमने अच्छा एक तुम मुझा बता कि कि telef Ini जाती हूं बाता किर्भिग जाती हूं यहीं ड्रामा है. हमिश्या के यहीं नाट्टके, सुभाष्का, फिल्ले, फिल्ले गल्थी करते हैं और फिर सौरी बोलते हैं. यह जिस्ट, पिस्ट रोस्ट रोस्ट के जवरेसे... आप तोनों को कब पता चला के दॉली जी की मौत हुई है? सर, एक अग घंटा पहले हम लोग दुबाई से मुंबाई लैंड होगर सीधा घर आया है. अनिता ने गहने रखने के लिए तुजोरी खोली उसमेना तो गहने थे और नाई मेरी इंपोर्टेंट फाइल्स. उसमे तुसर तुसर दॉली जी की लाश थी. अजय कितने समय के लिए दुबे में थे अपलोग थे अपलोग दुबे में थे आपके घर में क्या कर रही थी? आप लोग के गहर मौझूदगी में आपके सेकेटरी दर्वाजा खोल के घर के अंदर आती है. आपके बेडरूम में खुछती है. आपकी टीजोरी खोलती है. और अपने आपको टीजोरी के अंदर बंद कर देती है. वो क्या सुसाइड करना चाहती थी? सर, हमें सच में नी बता कि ये सब क्या हो रहा है. पिछले एक हफते से तो सुभाश मेरे साथ है. और कई बार तो इनकी डॉली से फोन पर बातचीत पे हो चुकी है. अगर आपको चाहिए तो आप उनकी फोन रिकॉर्स चेक कर सकते हैं. ने, ने, फोन क्यों पून? सर, मैंने का वो डॉक्यमेंट मेरी तिजोरी में है. मैं मुंबई या कर उसे दूंगा. इसका मनलब है आपके खर की चाहवी डॉली के पास नहीं थी. नहीं सर, कभी नहीं. तो फिर आपके घर के चाहवी डॉली के पास काहँ से आई? सर, हो सकता है डॉली अपने साथी के साथ चोरी की रादे से घर में घुसी हूँ. और उसके साथी नहीं से धोका दे दिया. सारा माल लेकर खुद गायब हो गया. सर, प्लीस कैसे भी करके आप, आप, आप मेरे घहने ढून लीचे. उन घहनों में हमारे पुष्टैनी हीरो का हार है, जो बहुत ही महंगा है. उसमें जामुनी रंके हीरे भी है. प्लीस, सर. पुष्टैनी हार? जी, इनके पडदादा की यहां पर यह परमपरा सद्यों से चलिया रही है कि वो हार उनकी नहीं दोगों मिलेगा. स्माइली वाली बॉल, मॉंटी. मॉंटी वो मशुरूर जोल थी? आनकेल, वही गैनों का चोर जिसके पीछे बहुत टाइम से देजवर की पुलिस लगे वी. किन हर बार वो चकमा देके भाग जाता है. तो सबसी बड़ी बात यह है कि आज तर किसी ने उसे देखा तट नहीं है. आले जर. शरी, यह स्माइली बॉल मिला यह तिजोरी यह अंदर. श्माइली? मतले भी इससब मॉंटी करना है? वो सब्ता है, सर्. देया? अजरी. ठेक इले. कर दो कि आखों में जो लाल जामुनी रंग के दब्दे दिखाई दे रहे ना ये औक्सिजन की कमी की वज़े से हैं सांस अटगे थी इसकी इसलिए मात हुई है इसका मतलब किसी ने इस अगला गोट के इसे मार दिया और पर तिजोरी के अंदर बंद कर दिया कि नहीं रज़त जिस वक्त डॉली को तिजोरी में बंद किया गया ये सिंदा थी तंग गुटने समाहत हुए इसके जिन्दा तिजोरी में बंद किया है हां पर इसके तीन तीन कारण एक तो तो तीजोरी का दर्वाजा अंदर की तरफ से थोड़ा सा दबा हुआ है ऐसा लग करूच के निशान है लगता है किसी ने छिटपटाक ने इसे खरोच जाए और तीसरा तयाई धर्वाजे कर अंद देख रहा हुआ है ऐसा ही रंग ये देखो इस डॉली के नाखुनों में भी है स्ञते चानी कोशिष की हुगी टीजोरी से बाहर निंगा लेकिन जब कामियाब नहीं हुए तो अंदर भुटके मर गए है भार। आरजी तीजोरी के अंदर का सारा माल्भार निकाल दियए अट डाउनी को इस खाली तीजोरी के अंदर बंकर दिया और यह सब किया है किस ने मारा सर मेरे बेटी को किस ने जील लिया मेरे बुरापे के साहरे को आप शांत हो जाए प्लीज हम आपका दुख समझते हैं हम लोग तैकिकात कर रहे हैं डॉली के गुनेगारों को हम लोग छोड़ेंगा नहीं यह सही समय नहीं आप से सवाल पूछने का पर इस घर में आप लोग सालों से रह रहे हैं नहीं साफ हम तो हम तो चोटी से कोली में रहते थे एक साल पहले डॉली ने अपनी मेहनत की गमाई से घर खरीदा बड़े प्यार से सजाया कि छिए अफाले ने रही डॉली ने घर खरीदा था माफ कीजिएगा पर डाली की तन्वा तो सिर्फ पच्छी सारो बड़े इतने तन्वा में यह ज़र खरीदा और यह सारी चीज़े हैं उसर्माईने बोनस मिलता था था कि हर मईने बोनस मुण फिसके बहुत खुश्च थे मियने कैश बोनस मिलता था पांच लाक रुप्ए पांच लाक रुप Кाम रुप ने हां साब उसे दो दिन पहली बोनस मिला था फांच लाक रुप वो तो, पैसे कहा है? डॉली के कमरें में है सर. हम देख सकते हैं? जी, मैं लेकर आता हूँ. सरी, डॉली जाहें, जितनी भी महनत क्यों ना करती हो. लेकिन पांच लाख रुपए कोई किसी को क्यों देगा, हर महीं ने? समझ में नी आ रहा है. बात तो अचीब है. तनकाब 25,000 और बोनस पांच लाख रुपए है. डॉली के बॉस सुभाजी से मिलना पड़ेगा. बाबरे. एक चोबर इतनी सारी चोरियां करने के बावजूद, आज तक कानून के शिकंजे में निया है, सर. इस मॉन्टी का केस रिकॉर्ड देख के लगता है, कि जैसे इसने चोरी करना बच्पन से ही शुरू कर दिया था. बाब रे बाब. इतनी सारी फाइले हैं, मॉन्टी की. लगता उसके पुरे खंदान के इतियाज निकाला है तुम लोगोंने. अशर और इतियाज भी बड़ा दिल्चस्प है, सौर से भी ज्यादा केसे दर्ज हैं इसके खिलाफ। सर, स्माइली बॉल के अलावा उसके खिलाफ नाहीं कभी कोई सबूत मिला है, नाहीं कोई गवा. इतने सारे केसे दर्ज होने के बावजूद भी किसी फाइल में इसका फोडो तक नहीं है, सर. वही तो बड़ी अजीब बात है ना, कि सौ के ओपर चोरियां घरने के बाद भी उसे किसे ने देखा नहीं, उसका चेरा तक पतानी किसी को, कैसे हो सकता है, कई तो इत फाइलो वह गहने, वह किसको और कहा बेचता है, ये भी किसी को नहीं पता, वह शातिर है सर. शातिर, अब तक पाला नहीं पड़ा था ना, उसका हमारे साथ, अब पता चल जाएगा, सर जिन हर मुझरिम की कोई ना कोई कमजोरी होती है, बस उस कमजोरी को ढूंडो, तो मुझरिम मिल याता है, सर, एक इंस्पेक्टर वर्धन है, जो दो सालों से मॉंटी के पीछे हाथ दो कर पड़ा है, सर, और मॉंटी के लगबग हर केस की तैकिकाथ उन्हों ने ही की, इंस्पेक्टर वर्धन, इसे पी प्रद्युमन हिया, इस बार तो ये टेंडर मुझे ही मिलेगा इस से सस्ता अदाम और कोई कंपनी डे ही नहीं सकती, आप लो, डॉली मुर्डर केस के सिसले में आप से कुछ सवाल पुछने थे, जी, मुझे जितना कुछ पता था आपको बताई जो काँ सर, लेकिन आपने हमें ये क्यो नहीं बताया कि आप हर महीने डॉली को पांच ला इक कंस्रक्शन कामपनी की सेक्रेटरी होने के हिसाब से काफी आलिशान गर था उसका, और बड़े आशो आराम की जिंदगी जी रही थी, मैसर सुभाश, सच-सच बताईए, क्या डॉली आपको किसी बात को लेके ब्लैक मेल कर रही थी, क्या आप दोनों का अफेर चल रहा इसी भोली-भाली बातें बहुत सारे गुनेगारों के मुझे हम पहले भी सुझे के मिस्टर सुभाश चुट्टी मनाने के लिए बाहर जाते हैं, और जब वो वापस लोटते हैं, तो उनके घर की तिजोरी में हमें डॉली की लाश मिलती है, और डॉली के घर से हमें पांच लाख रुपे मिलते हैं, तो क्या लगते हैं तुबहे? प्रेडी का तजूर्बा ये कहता है कि सॉभाश जी हम से कुछ छुपा रहे है, जो है वो दिखता नही है, और जो दिखता है वो है नहीं. नहीं, मैं कुछ नहीं छुपा रहा हूं. जब मैंने कुछ गलत किया के आँ है, य тов बढराना किस बात का. आप चाहे तो मेरी आपको फिर परशान्त करेंगे, थैंक्यू मेरी आज की सारी अपोइटमेंट्मेंट्स थैंसल कर दो मुझे आज बहुत जरूरी काम से जाना है करे बबनवा हमरा सबजी लेलो सबजी लेलो सबजी लेलो सबजी लेलो सबजी लेलो सबजी लेलो गाजर चीए सब? नहीं मूली, मूली मोलाना भाई नहीं चीए जाओ मॉन्टी भी नहीं सब्सक्राइब सब्सक्राइब कामियाब नहीं वह मॉन्टी जैसे चोर को पकड़ना तामाटर बेचने वाला काम नहीं है इसले दो साल से बेच बदल को कोई फादा नहीं वह साफ, मेरे खबरी नहीं खबर दिये सामने जो बंगला है ना एक लंडन से फैमिल्या है लंडन से बहुत सारा गैना लेके यह बहुत सारा अजा, कीम्ती कहने होते हैं वहाँ मॉन्टी दर्शन दिने जरूर आता है सही, सही बोला साफ मॉन्टी को पकड़ने में तुम हमारी मदद कर सकते हो काफी चानबीन किया तुम्हे उसके बारे में काफी फाइस सायार की है हाँ साफ आपका हो तो सबजी और फाइल दोनों लेके ऑफिस पहुचता हूँ हाँ, उसके पहले यहाँ पर किसी को ठहरा के जाऊंगा फिर आऊंगा ठीक है बहुत जल्द ब्यूरे में आके मिलना हाँ सार चलते हैं हाँ मुझे यह क्यों बला है? कोई खास बात? बहुत खास बात है CID इंस्पेक्टर्स मेरे ओफिस तक पॉच गए CID? मगर क्यों? उस दोगे बाद डॉली की वजा से मुझे तो पहले ही शकता उस पर पनौती थी वो पनौती जब जिन्दा थी तब भी बिजनिस में भारी नुकसान हुआ उसके वज़ा से अब बरने के बाद भी मेरे बड़ी मुझे बढ़ी काड़ी कर गए अब शान्त हो जाओ अरे कैसे शान्त हो जाओ उसका गला अपने हाथों से धोड़ दिया होता ना तो साथ अचा होता CID को मुझ पर ही शक है लेकिन अब आप चाहते क्या है अब किस्सा खतम करो यह लो पैसे और भूल जाओ के हम कभी मिले दे आज के बाद मुझे कॉंटेक करने की कोशिश मत करना अगर किसी को यह पता चला के यह काम मैंने तुम्हे सौपाया तो अपना मुझ खोलने के लिए जिल्दा नहीं बचोगे तुम्हीं समझे मुझे अपने पैसों से मतलब था जो कि मुझे मिल गए आप यह समझो के मेरे जबान पर ताला लग्या है ताला तो जेल की सलाखों पर भी लगेगा लेकिन तुम दोनों को जेल के अंदर डालने के बात CID? जयां CID सुभाशी आपने पैसे देकर इसका मुझ तो बंद कर दिया लेकिन अफसोस फिर भी इमें इसका मुझ खोलना पड़ेगा अब आप खुद अपना मुझ खोलेंगे या फिर इसका ताला तोड़ना पड़ेगा बाग गया बाग गया किस बात के पैसे दे रहा था सुभाश तोमें सर मेरा नहां बिकोल है और अर थर्डाय डिटेक्टिव एजनसी का मालिक थर्डाय डेटेक्टिव एजनसी का मालिक? या सर्ड़ तो फिर हमें देके भागए क्या? सर में अदर गे था क्योंकि मुझे पता है कि CID वाले कितनी सक्ती से पूस्ताश करते हैं लेकिन तुमारा डॉली के साथ क्या लेना देना सर विकल को मैंने हैर किया था मुझे शक्ता कि मेरे ओफिस का कोई स्टाफ मेरे टेंडर्स की confidential फाइब मेरे किसी दुश्मन को बेच रहा है फिछले कुछ महीनों से मेरे आज से काफी सारे टेंडर्स निकल गए हर बार कुछी पैसो का फरक आता था आपको पहले बताना चाहिए था कि आप डेटेक्टिव हो क्या पता क्या लगाया आपने इनको डॉली पर सख था इसलिए मैं उसको पर नजर रखे वे था लेकिन मुझे जरूस की हरकदर पर कोई शक नहीं हुआ तो वो पांच लाख रुपए जो हर मैने डॉली के पास आते थे उसका क्या वही तो सर सर जब आपने ओफिस में पांच लाख रुपए की बात करी तो मेरे शक यकीन में बदल गया कि डॉली ही मेरे दुश्मनों को मेरी फाइल्स बेच रही थी उसके बाद मैंने बिकुल को यहां बुलाया उसको पैसे दिया और कहा कि सब कुछ भूल जाए अगर बिकुल तक पहुच जाते तो आपको पता लग जाता कि वो डॉली पर मेरे ही कहने पर नजर रख रहा है और खही ना कहीं आपको लगता कि डॉली को मैंने ही मारा है यह बात तो समझ में आ रही है कि डॉली को हर मेने पांच लाग रुपे इस सुभाश का कोई कॉम्पेटीटर दे रहा था पर मॉंटी ने डॉली को क्यो मारा यह समझ में ने आ रहा है इस डॉली का मॉन्टी का कोई संबन था या फिर मॉन्टी ने डॉली को मारने का कॉन्ट्राक्ट लिया था? सर अब इस मॉन्टी तक पहुचे के कैसे? सीनन इस्पेक्टर वर्दान अब वही मॉन्टी के बारे में कुछ रोष्णी डालेंगा है सर इस्पेक्टर वर्दान रिपोर्डिंग वर्दान गुट्ट यह इस्पेक्टर सचेन श्रेया पंकच अई सर बाकी के ओफिसर देया सर अभीजीत सर और फ्रेडी दिखाईने देरे? बाहर गये किसी और केस के सिलसिले में अच्छी बात है तुम जानते हो इन सब को सर आप में कौन नहीं जानता जब मैं पुलीस टेंडिंग में था तो सी आईडी टीम के मिसाल दी जाती थी हमें बड़तान इस बार मॉन्टी ने सिर्फ चोरी नहीं किया खून भी किया है माफ करना सर, मुझे नहीं लगता मॉन्टी किसी का खून कर सकता है क्यो? सर पिछले दो साल से मैं मॉन्टी की केस की तैकिकात कर रहा हूँ सौ से भी जादा चूरियां किये पर उसने एक भी खून नहीं किया इस बार किया है उसने डॉली के बॉस की घर पर चूरी की डॉली की मदद लेकर और काम कतब होने पर डॉली कोई मार दिया सर मॉन्टी अकेले ही चूरी करता है किसी के मदद के बगेर चूरी करना उसका पेशा नहीं जुनून है जुनून वो जब भी चोरी करता है, पूरी प्लानिंग के साथ करता है और तब करता है, जब खर पर कोई ना हो मतलब जहां वो चोरी करना चाहता है, वहां का इलाका पहले चान लेता है तो वहां असपास रहने वाले लोगों से पुष्टाज भी करता होगा और तभी शायद किसीने उसे देखा भी होगा सर आप चैरे की बात कर रहे हैं आज तक उसका असली नाम किसी को नहीं पता ये मॉंटी नाम तो हमने उसके गुनाओं की फाइल खोलने के लिए रखा है हाँ, जहां भी वो चोरी करता है वो smiley ball जरूर रख जाता है जैसे लगता है जैसे कि तुम उसके fan हो गए उवरता है नहीं सर कर चुड़ो, उसके कोई तो कमजोरी होगी, कोई तो कमजोरी सर एक कमजोरी है क्या है बता अनमोल और कीमते हीरे अच्छा अनमोल और कीमती हीरे हुँ लुग ओख़ासे जुडने ही? प्रशूर, मैं वेड़ूर। भीड़ूर। Sir. Oh, really? Yes, Sachin. Sir, main entrance अलावा, थीन entrance और भी थे, जो मने आपने शील कर वादी। अब एक्जविशन में आने के लिए, सिर्फ एकी रास्ता है, और वहां पे भी स्रक्त पैयरा है. पंदोस तो अच्छा ही है सचेन, मगर इस मॉन्टी को कम्सोर समिझने की गल्ती हम नहीं कर सकते हैं, बेज बदलने में माहिर है आदमी सब कुछ ठीक है? आँ सर अरे कैमरास चीक है ना पुछ बड़ तो नहीं है? नहीं सर बेंगेट का फुटेज दिखाना थेकिए सर बारी बारी सबी कैमरास की फुटेज चेक करते रहेना मॉन्टी भॉच चाते रहे हैं, कैमरास के साद छेड़ सानी भी कर सकता है, समझे? जी सर सर, सीचेटी वी कंट्रोल रूम की चेकिंग हम लोग ने कर ली है ठीक है, आप और निकल, सामने वले अंटरेस पर नजर रख़ों मैं यही निकलिस के पास में है मैं यही निकलिस के तो तीन दीन बैक अप थे हमारे बास कोई हिला नहीं आसे यहार का गया यहार नहीं जाएगा आप सब लोग इस तरह आएगा आप सब लोग इस तरह आएगा प्लीस कॉपरेट कीजे इस तरह आए जल्दी जल्दी श्रिया निकल सब की तलाश ही लो यह मॉंटी इसे कमरे पर कही होना चाहिए सर पार फेलिर की वज़े से सी सी डी रेकॉर्डिंग भी नहीं कोई बात नहीं इस एक्जिबीशन हॉल से बाहर जाने के सारे रास्ते हमने बन कर दी है इनी में सो कोई हमारा मॉंटी है मैं हवा हूँ आपके आसपास हूँ आप मुझे मैसूस तो कर सकते हैं लेकिन देख नहीं सकते हैं पकड़ नहीं सकते हैं मैं चालाक हूँ, शातिर हूँ चोर भी हूँ लेकिन खूनी नहीं सुभाष की तीजोरी मैंने ही साफ किया था लेकिन उस लड़की का खून मैंने नहीं किया सर, और में जितने भी लोग है सब की तर लाची ले लिए निकलेस किसी के बास नहीं मिला सर, मुझे भी हार कहीं नहीं मिला यह मांटी तीस सेकंड में हार चोरी करना यह चित्थी रखना और इस कमरे से बाहर निकल जाना यह कैसे मुम्किन हो सकता किसी इनसान के लिए अब क्या करें से मॉंटी की तरह सोचो नेकलेस चुराया है तो कहीना कहीं तो उसे ज़रूर बेचेगा शेहर में जितने भी ऐसे जोरी है जो चोरी के गहने खरीते हैं वहाँ परेड डालो एक बार यह मॉंटी हाथ लग जाए तो सर्फ तीस सेकंड नहीं सिंदेगी भर के लिए उसे अंदरी में रहना पड़ेगा पदारो, सेधिया, पदारो, क्या दिखाओ अरे भया, मैंने चोक्खा हिरा चाहिए हम् यह उमारे भईसाब है आज भाइसाब और भाभीजी की सालिय रहे तो भाइसाब भाभीजी को भट बड़ी आशी बेट देना चाहते है हाहा बात समझ में आ रही है की नहीं हाह इस अस्टिया क थया आये आप लोग खहळिए मैंलेकर आता कि अज़ा रखा है अधारो यह रूखा तुका खाना नहीं खा नाम को सेटिया दिखावे पर मज जाए यह अंदर की बात है पुलीस की नज़र से बचा के रखना पड़ता है पुलीस की नज़र से बचा कर छोड़िये न कि अब देखिए कि यह देखिए कि 200 साल पुराना है मार्वार के राजगराने का अब यह मत पुछना यह कहां से आया कड़ी से कड़ी सुलक्षा थी फिर भी हमारी नात के नीचे से वो हार लेकर गया कैसे सर हमने तो हाने जाने के सारे रास्ते भी बंद कर दिया थी यहां तक के हर गैस की अच्छे से चेकिंग भी की लेकिन कुछ नहीं मिला सर तो तो पर हो हार गया कहां गया वो हार क्या अपने अब चल कर बाहर गया सारी चेकिंग की थी कोई ना कोई चाला की किये इस मौंटी ने कोई ना कोई चाला की किये इसकी सारी फाइले निकालो फिर से निकालो कुछ ना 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 कुछ न तो मतलब फिलाल तो मेरे पास नहीं है लेकिन नया हमाल आएगा ना मैं आपको ज़रूर बताऊंगा आप अपना फोन नंबर देखे जाएए बात की बाद में देखेंगे चलाओ जेखाए अज़र इस नहीं हमारे पुष्टैनी हीरों का हार है उसमें एक जामुनी रंग का हीरा भी है यह हार मॉंटी नहीं जुराया था नहीं सार नहीं हो सकता नहीं तो पहले कभी नहीं देखा बर्दान यह हार सुबाज जी के तीजोरी से चोरिवे थी और चूके डॉली की लाश में तीजोरी के अंदर से मिले थी, ये केस सीरे सीएडी के पास आया था तुम्हारे डिपार्ट्में में नहीं, मॉन्टी नहीं बेचाई या हार, चलाओ अवाया क्या हुआ, विच्चर बदल गया, देतूरी या हार हाँ, वेड़ो अब ये बताओ के ये, मॉन्टी का हा है मॉन्टी? कौन मॉन्टी? आपलो कौन है? वच्में? इंस्पेक्टर दया, सी आईडी से सी आईडी? अब बुला अपने वच्में को सीनियर इंस्पेक्टर वर्धान, क्राइम यूनिट यू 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 यू... वर्ना तुमारी एक गल्ती सिंदग की भार के लिए भारी पड़ सक्ती है मुझे माहफ कर दो सर, मैं डर गया था वहार मॉन्टी नहीं मुझे बेच आथा मॉन्टी का रमबर है लिए तुमारे बदास? क्राइम रिपोर्ट पर वर्धन का अंगुठा यहां तो सिगनेचर है तो फिर अंगुठा क्यों इन फाइल्स में तो उन्होंने अंगुठे लगाएं सर्...िस फाइल इस पर सिगनेच़ है किसी फाइल्स पर अंगुठा है किसी फाइल्स पर सिंगनेचर है जक्कर क्या है कि और इस पात कुछ आजमने हो रही है श्रया, तब अदर वर्धन का फोन लगा सर, उनका फोन तो भंद है तो बिर हेड़कॉर्टर्स को फोन करो और उनसे पूछो कि वर्दन का अंगुठा और वर्दन के सिगनेचर ये चक्कर क्या है? ख्रिष्टर्स के सिगनेचर दिटन के सिगनेचर एक अंगुठा लगाते हैं? अच्छा एक बात बताईए है, और अपने केस फाइल पर सिगनेचर करते हैं या अंगुठा लगाते हैं? Okay, thank you. What did he say? Sir, the officer's headquarters said Inspector Vardhan didn't come to duty last three days. He didn't come to duty last three days? Sir, he also said that his phone is coming. Sir, last two days he was working with us. That's why he didn't report in the headquarters. That's not. In any case, we have to inform the headquarters. Okay, so what did he say about the signature? What did he say about the officer? The officer said that six months ago there was an accident of Inspector Vardhan. And his leg was fractured in his hand. They put in the case files. But sir, we all saw Inspector Vardhan use his leg at every place. Let's see. No, sir. Yes, sir. Yes, sir. Inspector Vardhan? Sir, he is still with me. But he will leave. Oh no. Put. Put. What? What are you doing? I have to stop my time. I will ask one question. I will have one answer. And that is true. That guy came here with me. Who was here? He was Monty. Monty. Monty was Monty. Monty was Monty. Monty was Monty? Why did you tell me? I was scared of Monty. He was scared of Monty. What did he say? He gave me a mistake in front of you. Why did I say something? Why did he say something? I just saw nothing. I didn't know what he was going on. Is this one of the one when I was just sleeping? You could be as a scientist, You could be as aчи priest. You could be as I said something to the other side. But, you know it. Monty. वर्दान नहीं मॉंटी है। हाज सर। उसे पहचारने में बहुत बढ़ गलती हो गया है। व्यों सुचिंग, क्यों! क्यों गलती हम से? कैसे हुँ गलती हैं? कैसे हम अई उसे उसे पेवखूफ बनाने दिया। कैसे? कैसे किसी को भी शक्ने हुआ है। जो जो उसने कभी उस पर शक होनी दिया ही नी एक्सविक्टर वर्दान ने हमें बंगलोर पे बलाद है था सर उसे मिलने के लिए हम लग वह पहुचे तो ये मॉंटी मिला वो वो सब्जी वाली के पेश में था सुरी सर्फ मैं मैं वसे पैचान नी सका नहीं द्याय सिर्फ तुमारी गल्ते नहीं हम सब की गल्ती हैं हम सब की गल्ती हैं समझ में नहीं आता है समझ में नहीं आता इस मॉंटी को पता कैसे चला कि मैंने इंस्पेक्टर वर्दान को फोन पर का था कि तू हमारे साथ इस केस क किस्ता ही कि का आप में आजा, कैसे पता चला, कैसे, उस वक्तो हमारे अला और कोई भी नहीं था बियरो में, कैसे, माई गॉड, माई गॉड, का मॉड, का मॉड, झाल झाल कि अब कैसे पकड़े से हां सर चोरो का राजा लगता है यह मौन्टी हर एक चाल के पीछे इसका बहुत बड़ा प्लान होता है सर बहुत अगलमंदी और बहुत चालाकी से काम करता है यह मौन्टी हां सर इस वक तो कहीं बैट के हांसरा होगा हम पर हां चूलू पर पानी में शर्म की बात तो है काश यह खबर अगपारों में छब जाए कि तो ना कट जाएगी मैं तो उनके सामने ही खड़ा था फिर भी CID मुझे पैचान नहीं पाई सर अगली बार अगर हमारे सामने आए तो हम तो इसे पकड़ ही नहीं पाएंगे क्यों नहीं पकड़ पाएंगे सर. पेस बदलने में माहिर है ये. हुम बहुत अलग है. सर सारे देशों के पुलिसेसे फकड़ने में नाकाम हो गए है सर. लेकिन कुछ तो करने ही पड़ेगा! पकड़ना तो पड़ेगा ही. कुछ तो करने ही पड़ेगा. स्कीरिंग, चाओ, शर ये ठाग इतना शातिर है, पकड़ेंगे कैसे इसे? वही तो, कोई सुराग भी तो नहीं हमारे पास, क्या करें, कैसे पकड़ेंगे इसे? सरिस्ट्रेगर के हसाब से काफी नजदीक लग रहा है मौंटी एक मिनुटी ये मौंटी पांचों मीटर के रेडियस मरें है सर्लेगियो मौंटी के काफी करीब हाग है अ बहुत हाई रही है तो कि चला कि अच्छ शौक है ना तुझे अक्पारों में खबर जापने कर रहे हैं अच्छ कर रहे हैं इसलिए मैं इंस्पेक्टर वर्दान बढ़ गया है था था कुछ लेना देना नहीं है मैंने तो डॉली को दिर्खा भी नहीं है जूट तुम और डॉली उस रात बंगले में गये थे हाँ सर मैं उस बंगले में गया था लेकिन सिर्फ चोरी कंदे डॉली वाग क्या कर रहे थी मुझे कुछ नहीं बता सर मैं चोर हूँ कुडी नहीं नहीं मैंने सौच चुरिय किये लेकिन आज तक इसे का खुट नहीं किया मैं खुडी नहीं हूँ मैं बेकसर हूँ मैं बेकसर हूँ अगर तुमने डॉली का खुड नहीं किया तो फिर किस ने किया है क्या हूँ बताओ क्या हुआ था उस रात को उस बंगले में उस रात मैं सुभाष की गर उसकी तीजोरी में रखे गहने चोरी कर दे गया था मुझे बता था कि सुभाष अपनी पत्नी के साथ दुभए गया था सर जैसे मैंने किसी के आने के हड़ सुनी मैं खिडकी से भाग गया था मगर भागने से पहले तुम्हारे पास इतना समय था कि तुम माइक्रोफोन वारी बॉल यॉरी में रख के भाग सको सार स्माईली बॉल केंदर में पहले से युज माइक्रोफोन फिट कर के रखता था और जहां जहां मैं चोरी करता था, वहां बहुत रखते था लेकिन क्यों? जब उन लोगों को पता चलता था, कि उनके कीमती गहरे और हीरे चोरी हो गएं, तो उनके रोने की आवाज, उनके दुख से कोसने की आवाज, मुझे सुनकर बहुत अच्छा लगता था बड़ा आजीब शौक है इसका, मतलब चोरी करने के बाद तुम आकर रिसीवर के सामने बैठ जाते थे, लोगों का रोना सुनने के लिए, है? नहीं सर, मैंने रिसीवर के पास एक रेकॉर्डिंग मशन रखी है, जब भी मुझे फुरसत मिलती है, मैं वो रेकॉर्डिंग सुनता हूँ, लेकिन इस पार चब मैंने रेकॉर्डिंग सुनी, मुझे पता चला कि एक लड़की का खून हो गया है, और C.I.D. ओफिसर्स को मुझ में शक है कि मैंने उस लड़की का खून किया है, तो मैं डर गया, इसलिए मैंने सोचा कि मैं इंस्पेक्टर वर्दान बनके आपके टीम में जूर जाऊंगा, और आप लोगों को विश्वास दिलाऊंगा, कि डॉली का खून मॉंटी नहीं कर सकता, वो तो हम पता ल होनी के बावजूद भी तुमने ओगे ने चुराए के से, जब मैं उस एक्जिबिशन के गया था चेकिंग करने के लिए, तब मैंने वहाँ पे छोटा सब बग्रण तब मैंने वहाँ पे चोटा सब बग्रण तीक है, बारी बारी सभी केमरेस के वुटे चेक करते रहना, जी सर, मॉन्टी बहुत शातिर चोर है, क्यामरा के साथ छेड़ खाने भी कर सकता है, उस बग की वज़े से, तीस सेकंद तक पावर चला गया था, आप लोगों ने सब की तलाशी ली, मुझे इंस्पेक्टर वर्दान समझ कर, मेरी तलाशी नहीं ली, इंस्पेक्टर वर् सिर्फ आपको विष्वाज लाना चाहता था कि मैंने डॉली का खून नहीं किया है, अच्छा तुम्हारे तिजोरी में वो माइक्रोफोन रख के जाने तक, डॉली उस कंपरे में नहीं आया थी, राइट? नहीं. फिर तो सर, उस रिकॉर्डिंग मॉशीन में, डॉली या फिर उस खूनी की आवाज तो जरूर रिकॉर्ड़ दियोगी. वो रिकॉर्डिंग सुननी है है, मैं. तुम? तुम यहां क्या कर रहा हो? जब मैंने तुमसे कहा था क्या हम कल मी लेंगे तो? कल किसने देखा है, डॉली? हो सकता है कि तुम कल का सवेरा ही ना देख पाओ? देखो, देखो, मेरे पासमात आना, वर्ना? वर्ना क्या होगा? आज तुम जो हो, मेरी वज़े से हो. मेरे टुकड़ों पर पलने वाली, आज मुझे ही ब्लैकमेल करने लगी. प्लीज, माफ कर दो मुझे, आज तुम जो हो, मेरी वज़े से हो. मेरे टुकड़ों पर पलने वाली, आज मुझे ही ब्लैकमेल करने लगी. प्लीज, माफ कर दो मुझे, आज! सुना? आज सर, जब आस-पास माइक्रोफोन या स्पीकर वगरा होता है, तो फोन आते वाग्त इसी तरह की आवाज आती है. एक्साटली! है ना? आज सर, सर, हो सकता है उस वक्त सभाश ने डॉली को फोन ट्राई किया. लेकिन सर, डॉली तो अपना मोबाइल घर पे बूल गई थी. अगर डॉली अपना फोन घर पर बूल गई थी, तो वहाँ पर जो फोन बजा था, वो सजनभी का फोन हो सकता है. उस खोनी का फोन. श्रया काम करो, सारे मोबाइल कमपनिस को फोन करो, और पता लगाओ, उस रात देड़ और दो बजे के बीच सुभाश के घर पर किस नंबर से फोन आया था? अगर वो पता चल गया, तो ये भी पता चल जाएगा. उस अजनभी का उस खोनी का फोन नंबर, और वो है कौन, ये भी. हाँ, हाँ, अपनी विजनस की सफलता के लिए आपने जो भी निड़े लिया है, बिल्कुल सही है. अब आपको जो भी कॉंटक्ट चीए, उसे पाने में मैं आपकी मदद करूँगा. सियाइडी से बचने में तुमारी कौन मदद करेगा? सियाइडी? आप लोग है? अपराधी जहां, सियाइडी हो बहाँ. तुम्हें क्या लगा था? डॉली का मडर करने के बाद, तुम सियाइडी को चक्मा देने में असानी से काम्याब हो जाओगे? मर्ण, डॉली का? मैं वलाद, डॉली का खून क्यों करूँगा? सर्में दिदोस हुजार. अच्छा. अमने तुम्हारा फोन रेकॉर्ड चेकिया, विदुद. जिस दिन डॉली का खून हुआ, तुम भी मवजूद थे. मिस्टर सुभाज के पंगलो पे. डॉली के साथ तुम्हारी जो भी बाते हुई है, उसके रिकॉर्डिंग है हमारे पास. जाओ, तो फोरंच सिक टेस्स करवा सते हैं. जाने बेरो. डॉली को क्यों आरा तुम्हें? सर्डॉली मेरे लिए काम करती थी. लेकिन वो तो सुभाज की सिक्रेटरी थी ना? सर्डॉली में उसे सुभाज की सिक्रेटरी की जॉब दिलाए थी. दर असल वो मेरी ख़वरी थी. सर्डॉली मेरी डेटेक्टीव एंसी में एजेंट्रों का आम बड़ी बड़ी कमपनी वे जॉब दिलवाते. ताकि वहाँ के मालिकों के अंदर की ख़पर मुझे देश के और फिर तुम उस कबर के जरीए उन मालिकों को ब्लैक मेल करके उनसे पैसे निकलवाते थे लेकिन सुबास ने तो तुमें उस कंपणी के इंफॉर्मर को ढूंड निकालने का काम सहपा था ना? डॉली ही वो इंफॉर्मर थी मैंने ही चाहता था कि सुबास को इन सारी बातों का पता चले इससे मेरे प्लैन पर पानी फिर जाता इसलिए मैंने उसे कहा था कि डॉली बहुत इसी थी है अगर डॉली तुमारे लिए काम करती थी तो उसका खूम करके तुमने अपनी पैरों पे कुलाडी क्यों मारी सुर डॉली की नियत खराब हो गई थी लालची हो गई थी वो वो मुझे ब्लैक्मिल करने लगी थी दमकी देती थी कि अगर मुझे उसे जादे पैसा ने दिया तो से एड़ी के सामने मेरे सारी पोल खोल दे कि मैंने उसे बहुत संजारी कोशिश की साथ लेकिन उसने नहीं मानी तो तुमने उसे मार दिया तुम जैसु को थो पांसी ही होनी चाहिए पांसी पांसी